परिवर्तनी एकादशी बना शुभ संयोग। एक चुटकी हल्दी से करेंगे छोटा सा काम, हर कष्ट दूर करेंगे भगवान विष्णु, मिलेगा मनचाहा वरदान। ओम गणेशी महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, भाद्रपद मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को परिवर्तिनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस दिन भगवान विष्णु चतुर्मास में शयन के दौरान करवट बदलते हैं, यानी कि भगवान विष्णु की स्थिति में परिवर्तन होता है, इसलिए इस एकादशी को परिवर्तिनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। चतुर्मास के दौरान भगवान विष्णु वामन रूप में राजा बलि के यहाँ निवास करते हैं, इसलिए इस एकादशी पर भगवान विष्णु के वामन अवतार का पूजन किया जाता है, इसलिए इस एकादशी को vaman ekadashi के नाम से भी जाना जाता है। साथ ही इस एकादशी को जलझूलन एकादशी, ढोल ग्यारस और पद्मा एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। परिवर्तनी एकादशी का हमारे धर्मशास्त्रों में विशेष महत्व बताया गया है। शास्त्रों के अनुसार करवट बदलते समय भगवान विष्णु प्रसन्न मुद्रा में होते हैं, इसलिए इस दिन भगवान विष्णु का पूजन करने से वह अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। साथ ही maa laxmi की भी कृपा प्राप्त होती है। भगवान विष्णु अपने भक्तों को मनचाहा वरदान प्रदान करते हैं। इस दिन भगवान विष्णु के साथ maa laxmi का पूजन करने से जीवन भर धन की कोई कमी नहीं रहती, सभी पापों का नाश हो जाता है और जीवन में खुशियां आती हैं। दोस्तों, इस बार परिवर्तनी एकादशी तिथि को लेकर कंफ्यूजन बना हुआ है, क्योंकि यह तिथि 16 सितंबर को सुबह नौ बजकर उनतालीस मिनट पर शुरू होगी और 17 सितंबर की सुबह आठ बजकर आठ मिनट पर समाप्त होगी। उसके बाद द्वादशी तिथि लग जाएगी। एकादशी का पूजन और उपाय 16 सितंबर और 17 सितंबर दोनों ही दिन किए जा सकते हैं, क्योंकि इन दोनों ही दिन एकादशी तिथि है, लेकिन एकादशी का व्रत 17 सितंबर को रखा जाएगा। परिवर्तिनी एकादशी व्रत का पारण 18 सितंबर को किया जाएगा। व्रत पारण करने का शुभ मुहूर्त है 18 सितंबर की सुबह छह बजकर सात मिनट से सुबह छह बजकर चौवन मिनट तक। इस शुभ मुहूर्त में भगवान को सात्विक भोजन का भोग लगाकर फिर उस प्रसाद को ग्रहण कर व्रत का पारण करें।
दोस्तों, एकादशी भगवान विष्णु को अति प्रिय है। शास्त्रों में बताया गया है कि एकादशी तिथि पर भगवान विष्णु जी को प्रसन्न करने के लिए जो भी पूजा या उपाय किए जाते हैं, उनसे भगवान विष्णु जी अति प्रसन्न होते हैं। भगवान विष्णु जी के साथ साथ maa laxmi जी की भी असीम कृपा प्राप्त होती है।
आज के इस वीडियो में हम आपको एकादशी के पावन पर्व पर हल्दी से करने वाले कुछ बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इन उपायों को करने से भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से सभी प्रकार के कष्टों से छुटकारा मिल जाता है और जीवन सुखमय बनता है। इन उपायों को सही प्रकार से करने के लिए आप हमारी इस वीडियो को एंड तक अवश्य ही देखें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट अवश्य ही करें, जिससे हमारी सभी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको फ्री में सबसे पहले मिल पाए। तो आइए दोस्तों जानते हैं इन उपायों के बारे में। दोस्तों, हल्दी का भगवान विष्णु जी के पूजन में विशेष महत्व होता है। हल्दी भगवान श्री हरि विष्णु को अति प्रिय है। शास्त्रों के अनुसार हल्दी में देवीय गुण मौजूद होते हैं। हल्दी से भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करने से भगवान श्री हरि विष्णु शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। दोस्तों, अगर आपकी कोई ऐसी मनोकामना है जो लंबे समय से पूरी नहीं हो पा रही है या कोई ऐसी समस्या है जिसका हल नजर नहीं आ रहा है, तो आप आज के दिन संध्या काल के समय शुद्ध वस्त्र पहनकर अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। इसके बाद एक छोटी सी कटोरी में आप थोड़ी पिसी हुई पीले रंग की साफ हल्दी लें। अब इस हल्दी में आप थोड़ा सा शुद्ध जल मिला लें। अगर गंगा जल हो तो गंगा जल मिला लें। अब आप भगवान श्री हरि विष्णु जी के सामने एक लाल रंग का कपड़ा बिछाएं। कपड़ा ना हो तो आप एक प्लेट रखें। अब उस प्लेट पर आप हल्दी से एक स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं। स्वास्तिक बनाने के बाद आप एक शुद्ध घी का दिया बनाएं। अब इस दिए को आप स्वास्तिक के बीचों बीच में रख दें और दिया जलाकर भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करें। दिया जलाने के बाद आप सबसे पहले भगवान श्री गणेश जी को प्रणाम करें। भगवान श्री गणेश जी को हल्दी कुमकुम से तिलक करें। इसके बाद भगवान श्री हरि विष्णु जी के आप हल्दी से तिलक करें और माँ लक्ष्मी जी के कुमकुम से तिलक करें। तिलक करने के पश्चात अब आप फल मिष्ठान का भगवान जी को भोग लगाएं। फल मिष्ठान ना हो तो शक्कर, बताशा, मिश्री किसी भी चीज का आप भोग लगा सकते हैं। आज के दिन भगवान श्री हरि विष्णु जी को तुलसी दल अवश्य ही अर्पित करें। भोग लगाने के पश्चात अब आप भगवान विष्णु जी के महामंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का 108 बार जाप करें। मंत्र का जाप करने के पश्चात अब आप भगवान श्री गणेश, भगवान विष्णु, माँ लक्ष्मी जी की आरती करें। आरती करने के बाद आपकी जो भी मनोकामना है वह आप भगवान विष्णु, माँ लक्ष्मी जी के सामने कहें और अपनी मनोकामना को पूर्ण करने की प्रार्थना करें। जो भी समस्या है उसको दूर करने की प्रार्थना करें। दोस्तों, स्वास्तिक धन, वैभव और सुख समृद्धि प्रदान करने वाला माना जाता है।
स्वास्तिक घर के सभी कष्टों को दूर करता है। माना जाता है स्वास्तिक बनाकर भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करने से सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। स्वास्तिक बनाकर स्वास्तिक पर दीपक रखकर भगवान श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी जी का पूजन करने से जो भी मनोकामना है वह अवश्य ही पूर्ण हो जाती है। शास्त्रों में बताया गया मनोकामना पूर्ति का ये बहुत ही आसान और असरकारक उपाय है। इस उपाय को करने से मनोकामना अवश्य ही पूर्ण हो जाती है। दोस्तों, आप लव मैरिज करना चाहते हैं या अरेंज मैरिज, लेकिन आपका विवाह नहीं हो पा रहा है। विवाह में किसी भी प्रकार की कोई रुकावट आ रही है, विवाह के योग नहीं बन रहे, तो ऐसे में आप एक साफ कागज लें। इस कागज में आप थोड़ी सी साफ पिसी हुई पीली हल्दी रखें। हल्दी कागज में रखकर अब आप इसकी एक पुड़िया बना लें। फिर आप भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी जी का पूजन करें। इसके पश्चात विवाह में आ रही रुकावट को दूर करने की प्रार्थना करें। प्रार्थना करने के पश्चात अब आप इस पुड़िया को अपने दाहिने हाथ यानी कि राइट हैंड के मुट्ठी में दबाएं और ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का ग्यारह बार जाप करें। मंत्र का जाप करने के पश्चात अब आप इस पुड़िया को भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी जी की प्रतिमा के पीछे छुपा दें। ऐसा करने से भगवान श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी जी की कृपा से अति शीघ्र विवाह के योग बनते हैं। दोस्तों, चाहे व्यापार हो चाहे विद्या अध्ययन हो, किसी भी कार्य को सफलतापूर्वक करने के लिए बुद्धि की अति आवश्यकता होती है। अगर आप भी विलक्षण बुद्धि के स्वामी बनना चाहते हैं तो आप सूखी हुई हल्दी के गांठ की माला लें। इस माला पर आप भगवान विष्णु जी के महामंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करें। ऐसा करने से भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आप विलक्षण बुद्धि के स्वामी बन जाएंगे। अगर आपके करियर में किसी भी प्रकार की कोई रुकावट आ रही है, करियर में सफलता प्राप्त करने के लिए आज के दिन नहाते समय नहाने के पानी में एक चुटकी हल्दी मिलाकर नहाएं। ऐसा करने से शारीरिक और मानसिक शुद्धता होती है। इसके साथ ही करियर में भी सफलता प्राप्त होती है। इस उपाय को करने से विवाह में आ रही रुकावटें भी दूर होती हैं। विवाह संबंधी कार्यों में सफलता प्राप्त करने के लिए, विवाह की रुकावटों को दूर करने के लिए भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करने के पश्चात मस्तक पर और कंठ पर हल्दी से तिलक अवश्य ही करना चाहिए।
ऐसा करने से भी विवाह के कार्यों में सफलता मिलती है। आज के दिन करियर में सफलता और तरक्की पाने के लिए पीली वस्तुओं का दान करना भी बहुत शुभ माना जाता है। इसमें सोना, हल्दी, चने की दाल और पीले फलों को शामिल किया जाता है। दोस्तों, आपके जीवन में किसी भी प्रकार का कोई कष्ट हो, कोई दुख हो, परेशानी हो, उससे छुटकारा प्राप्त करने के लिए आप दूध में थोड़ी सी पिसी हुई साफ हल्दी मिलाएं। अब इस दूध से आप भगवान श्री हरि विष्णु जी का अभिषेक करें। अभिषेक करने के बाद दूध के इस चरणामृत को आप उठाकर रख दें। इसके पश्चात आप भगवान विष्णु जी का पूजन करें। पूजन करने के बाद आप इस चरणामृत को प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। ऐसा करने से भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से कष्टों से छुटकारा मिलता है। सभी प्रकार के दुख परेशानियां भगवान श्री हरि विष्णु दूर कर देते हैं। दोस्तों, स्वास्तिक बनाकर जो आपने भगवान विष्णु जी का पूजन किया है, दूसरे दिन स्नान करने के बाद आप उस स्वास्तिक पर थोड़ा सा साफ जल डालें। जल में उस हल्दी को घोल लें। अब इस जल को आप किसी साफ स्थान पर लगे हुए पौधे की जड़ में डाल दें। दोस्तों, आज के दिन हल्दी के ये आसान से उपाय करने से भगवान श्री हरि विष्णु maa laxmi जी की कृपा से सभी कष्टों दुखों से छुटकारा मिलता है। इसके साथ ही मनचाहा वरदान भी प्राप्त होता है। दोस्तों, इन उपायों के शुभ फल प्राप्त करने के लिए आज के दिन भूलकर भी तामसिक भोजन ग्रहण ना करें। प्याज, लहसुन, मीट, अंडा, तंबाकू, सिगरेट, शराब इत्यादि चीजों का भूल कर भी सेवन ना करें और किसी भी जीव को किसी भी प्रकार से कष्ट ना पहुंचाएं, किसी का दिल ना दुखाएं।
उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe. घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए और हमसे जुड़े रहिए।